नमस्कार, आप लोगों को हमारे इस YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस चैनल के माध्यम से आज के इस एपिसोड में मैं आप लोगों को एक सच्ची घटना के बारे में बताऊंगी, जिस घटना के बारे में आप जानेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे, आपके पाँव तले ज़मीन खिसक जाएगी। आप ये सोचने पे मजबूर हो जाइएगा कि क्या इस तरह की भी घटनाएं घट सकती है, क्या ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि इस घटना में एक माता पिता ही अपने बच्चों के लिए अपराधी बन गए हैं। वो ऐसा क्या कर देते हैं जिससे उनके अपने ही बच्चे अनाथ और बेसहारा हो जाते हैं। उनके बच्चों को दर दर भटकना पड़ता है, उनके अपने ही बच्चों को खाने के लाले पड़ जाते हैं। वे अपने बच्चे को पूरी तरह से अनाथ और बेसहारा बना देते हैं। आखिर ऐसा क्या करना पड़ता है, आखिर ऐसा होता ही क्यों है कि अपने ही माता पिता अपने बच्चों के लिए अपराधी बन जाते हैं। तो चलिए इस पूरी घटना के बारे में जानते हैं। इस पूरी घटना को बताने से पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस घटना को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, ताकि और भी लोगों के पास ये घटना पहुंच सके और भी लोग जागरूक हो सके। दरअसल ये जो घटना है ये रायबरेली ज़िला के एक गांव के छोटे से परिवार की घटना है, जिस परिवार में एक पति पत्नी होते हैं, उनके अपने पांच बच्चे होते हैं। पत्नी का नाम नारायणी रहता है, पति का नाम कमल अहिरवान रहता है और उनके जो पांच बच्चे होते हैं उनमें से उनकी पांचों में से सबसे बड़ी उनकी बेटी होती है, जिसका नाम रजनी है और रजनी सत्रह साल की है। और रजनी के पिता जो हैं कमल अहिरवान, वो परदेश में रहकर काम करते हैं, अपना कमाते हैं, जिससे उनको काम के बदले में पैसा मिलता है। उस पैसे से उनका खर्चा चलता है। वो अपने बच्चों का परवरिश करते हैं, अपनी पत्नी का घर परिवार चलाते हैं, अपना खर्चा उठाते हैं। और उनकी जो पत्नी है नारायणी, वो अपने मायके में जाकर रह रही होती है। और रजनी के जो पिता हैं वो बाहर में काम करते हैं और उनकी जो मम्मी है नारायणी, वो मायके में जाकर पूरे एक साल से रह रही होती है और वो अपने ससुराल नहीं रहती है। वो अपने पांच बच्चों को अकेले ससुराल ससुराल जो है वो बांसखेड़ी में पड़ता है और उनकी जो मायके है वो पूनम खेड़ी में। तो रजनी की मम्मी एक साल से पूनम खेड़ी में रह रहती है।
और वो अपने ससुराल नहीं रहती है। रजनी अकेले अपने पांच भाई बहनों के साथ अपने घर पर रहती है, खाना बनाती है, अपने चार भाई बहनों को खिलाती है, जैसे भी उससे होता है वो अपने घर को चलाती है, अपने भाई बहन के साथ जीवन व्यतीत करती रहती है। तो पूरे एक साल होने के बाद रजनी के पिता घर पर आते हैं और आते हैं तो जाते हैं रजनी की मम्मी को बुलाने। रजनी की मम्मी के पास जाते हैं, उसको बुला कर लाते हैं अपने घर पर। जिस दिन बुला कर लाते हैं उसी दिन रजनी की मम्मी को उसके पिता उसी दिन रात में खाना खाने बैठा रहता है लोग, रजनी भी रहती है। रात के करीब आठ बज चुका रहता है। रजनी के चार भाई बहन सो गया रहता है और रजनी जगी हुई रहती है। रजनी के मम्मी और पिता दोनों खाना लेकर बैठे रहते हैं खाने के लिए। तो खाने के टाइम ही रजनी के पिता उसकी मम्मी से पूछने लगते हैं कि तुम मायके में इतने दिनों से क्यों थी? क्या तुमको अपने घर का कोई चिंता नहीं है? तुम अपने बच्चों को अकेले छोड़कर मायके में जाकर बैठ गई थी और यहाँ घर पर नहीं थी, क्या तुम ये सही कर रही थी? बताओ। यही सब सवाल जवाब होने लगता है और धीरे धीरे बात आगे बढ़ने लगती है और बात इतनी आगे बढ़ जाती है जिससे उस रजनी के पिता रजनी की मम्मी पर हाथ उठा देते हैं। रजनी यह स्थिति को देखकर पूरी तरह से घबरा जाती है और वो अपने पापा को कहने लगती है कि पापा इस तरह नहीं कीजिए, मम्मी को नहीं मारिए, आप ऐसा नहीं कीजिए। लेकिन उसके पापा को इतना गुस्सा आया रहता है, गुस्सा इतना प्रचंड हो गया रहता है कि उसके पापा सुनते ही कहाँ हैं। और उसके पापा उसके मम्मी को ज़मीन पर गिरा देते हैं और उसके कलेजे पर जाकर बैठ जाते हैं। रजनी के मम्मी के कलेजे पर जाकर उसके पापा बैठ जाते हैं और बगल में पत्थर का एक सिलवटा रखा हुआ रहता है। उस सिलवटे को उठाकर रजनी के मम्मी के सिर पर ज़ोर से मार देते हैं, जिससे रजनी के मम्मी के सिर में ज़्यादा चोट लगने के कारण वहीं पे मृत्यु हो जाती है और रजनी की मम्मी मर जाती है। रजनी ये सब देखकर एकदम से पूरे सुन्न हो जाती है। वो चिल्ला चिल्ला कर रोने लगती है कि अब क्या होगा हम लोगों का, मम्मी तो मर गई। यह सब घटना देखते हुए जो पास पड़ोस के लोग होते हैं वो वहाँ पे इकट्ठा होते हैं। रजनी के मामा यहाँ का लोग भी आता है, रिश्तेदार लोग भी आते हैं और मौके पर पुलिस को लोग खबर कर देता है। पुलिस आ जाती है और रजनी के पिता को गिरफ्तार कर लेती है। रजनी के पिता को जेल हो जाता है।
और रजनी पूरी तरह से अकेले बेसहारा हो जाती है। अपने पांच भाई बहनों के साथ रजनी दर दर भटकने लगती है। उसको खाने के लाले पड़ रहे हैं। उसको ये समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अब क्या करूं, अपने जीवन को कैसे जीऊं, कैसे संभालूं। और रजनी अभी अपने चार भाई बहनों का सेवा कर रही है, देखभाल कर रही है। अगर रजनी की मम्मी मायके में न रहकर अपने बच्चों के साथ ससुराल में रहती तो शायद ऐसी स्थिति नहीं आती, बच्चों को बेसहारा नहीं होना पड़ता।